हेलो फ्रेंड्स, मैं pharmacist Pranjali Satpute IndianOnlinepharmacy इस medicine चैनल पर आप सभी का स्वागत करती हूँ। तो दोस्तों, आज की इस वीडियो में हम जानेंगे इस कैंडिड पाउडर के बारे में, जिसमें कि आपको क्लोट्रामाक्सोल यह मेन ड्रग दवा यहाँ पर देखने को मिलती है, जो कि एक प्रकार की एंटी फंगल क्लास से बिलोंग करने वाली medicine है। मतलब ये एक ऐसी दवा है जो फंगल इन्फेक्शन को ख़त्म करने में मदद करती है। सो दोस्तों, आगे हम इस वीडियो में इस कैंडिड पाउडर के बारे में पूरी विस्तार में जानकारी लेंगे कि मतलब इस पाउडर में क्लोट्रामाक्सोल को कितनी मात्रा में, कितनी परसेंटेज में ऐड किया गया है, इस पाउडर को किस तरह से लगाया जाता है, कौन-कौन से स्किन प्रॉब्लम्स में, इन्फेक्शन में इसका इस्तेमाल किया जाता है, यानी कि इस पाउडर के यूजेस क्या है, डोसेज क्या है, साइड इफ़ेक्ट, प्रिकॉशन, इन सभी के बारे में पूरी विस्तार में जानकारी लेंगे। लेकिन उससे पहले दोस्तों, नीचे का जो रेड वाला सब्सक्राइब बटन दिखाई दे रहा है उसे जरूर प्रेस कीजिएगा। इससे क्या होगा, हमारे इस चैनल पर आगे medicine से रिलेटेड जितने भी वीडियोस अपलोड होंगे वो सबसे पहले आपको देखने को मिलेंगे और वो भी बिल्कुल फ्री में। चलिए सबसे पहले हम बात करते हैं इस कैंडिड पाउडर के कंपोजिशन के बारे में। तो दोस्तों, इस पाउडर में आपको क्लोट्रामाक्सोल वन परसेंट की स्ट्रेंथ में देखने को मिलता है। दोस्तों, क्लोट्रामाक्सोल ये है एक प्रकार की एंटी फंगल medicine है जो एजोल ग्रुप से बिलोंग करने वाली दवा है। मतलब ये दवा क्या करती है, स्किन पर जो फंगल इन्फेक्शन वगैरह है उन्हें ठीक करने का काम करती है। ये दवा फंगस में इर्गोस्टेरॉल के सिंथेसिस में बाधा डालती है। मतलब जो इर्गोस्टेरॉल होता है फंगस में, उसे बनने से ये दवा रोक देती है। दोस्तों, इर्गोस्टेरॉल जो कि फंगस की ग्रोथ के लिए, फंगस की सेल वॉल को बनाने के लिए इर्गोस्टेरॉल का होना बहुत ज़रूरी होता है और ये दवा इसी इर्गोस्टेरॉल को बढ़ने से फंगस में रोक देती है, जिसके कारण ना तो फंगस की ग्रोथ होगी और ना ही फंगस की सेल वॉल ठीक से बन पाएगी। तो इसी तरह से ये दवा फंगल इन्फेक्शन को ख़त्म करती है, रोक देती है। दोस्तों, उपयोग की बात करें तो इसका इस्तेमाल आमतौर पर त्वचा के विभिन्न प्रकार के इन्फेक्शन के इलाज में किया जाता है। ये पाउडर ईचिंग, रेडनेस, स्वेलिंग इन जैसे लक्षणों को कम करने का काम करती है। दोस्तों, ये दवा इन्फेक्शन मतलब जो फंगल इन्फेक्शन होता है उसके साथ साथ बैक्टीरियल इन्फेक्शन को भी ख़त्म करने में मदद करता है। इस पाउडर को रिंगवॉर्म जैसी कंडीशन में भी प्रिस्क्राइब किया जाता है, जिसमें त्वचा पर लाल लाल चकत्ते पड़ जाते हैं जो कि रिंग शेप में होते हैं और उसमें दांत खाज खुजली वगैरह भी चलती है। तो ऐसे कंडीशन में इस रिंगवॉर्म को ट्रीट करने के लिए भी डॉक्टर द्वारा इस कैंडिड पाउडर को प्रिस्क्राइब किया जाता है।
इसके अलावा हमारे बॉडी के फोल्डेड एरिया में होने वाली दांत खाज खुजली को ठीक करने के लिए भी इसका इस्तेमाल किया जाता है। दोस्तों फोल्डेड एरिया मतलब हमारे जननांगों के आसपास होने वाली फंगल इन्फेक्शन हो जिसके कारण हमें दांत खाज खुजली वगैरह हो रही है, या फिर घुटनों के नीचे अंडर आर्म्स में होने वाली फंगल इन्फेक्शन हो, या फिर पाँव के उंगलियों के बीच में किसी प्रकार का कोई फंगल इन्फेक्शन हुआ है जिसमें कि दांत खाज खुजली या फिर सूजन वगैरह आई हो, रेडनेस आई हो, तो ऐसे कंडीशन में इन फंगल इन्फेक्शन को ट्रीट करने के लिए इस कैंडिड पाउडर का इस्तेमाल किया जाता है। साथ ही छोटे बच्चों में होने वाले फंगल इन्फेक्शन में भी इस कैंडिड पाउडर को प्रिस्क्राइब किया जाता है। यदि किसी बच्चे में डायपर रैशेस हुए हो या फिर ज़्यादा टाइम तक, लंबे टाइम तक डायपर रहने की वजह से वहाँ पर नमी रहने के कारण रैशेस आए हो, रेडनेस आई हो या फिर ईचिंग वगैरह हो रही है, तो ऐसे कंडीशन में भी डॉक्टर द्वारा बच्चों में इस कैंडिड पाउडर को प्रिस्क्राइब किया जाता है। तो चलिए अब बात करते हैं कि इस पाउडर को किस तरह से लगाया जाता है, मतलब इसे इस्तेमाल करने का सही तरीका क्या है। तो दोस्तों अफेक्टेड एरिया को, मतलब जहाँ पर भी फंगल इन्फेक्शन वगैरह हुआ है या फिर जहाँ पर भी दांत खाज खुजली वगैरह चल रही है, उस एरिया को अच्छे से ड्राई कर दे। उसके बाद वहाँ पर पाउडर को अप्लाई करें। ध्यान रहे दोस्तों, पाउडर जहाँ पर भी आपने अप्लाई किया है उस पर या फिर उस एरिया पर पानी वगैरह ना डालें और साथ ही उस एरिया को कपड़े से या फिर किसी बैंडेज से वगैरह कवर भी ना करें, बस पाउडर लगाकर उसे वैसे ही छोड़ दें। दोस्तों इस पाउडर को आप दिन में दो तीन बार लगा सकते हैं, उसमें कोई दिक्कत नहीं है। तो चलिए दोस्तों आज के वीडियो में बस इतना ही। I hope you like this video. If so then don't forget to like, share, comments and of course subscribe our YouTube channel Indian Online Pharmacy for medicine and health related videos. Thank you. Thank you for watching.